ठीक है जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के लेक्चर के अंदर हम देखने वाले हैं कि एक्स जी बूस्ट क्या होता है, ADAboost क्या होता है और रैंडम फॉरेस्ट क्या होता है। हम ADAboost से स्टार्ट करेंगे। जैसा कि हमने पिछले लेक्चर में भी आपको बता दिया है कि रैंडम फॉरेस्ट, ADAboost और एक्स जी बूस्ट, यानी कि कोई भी ensemble का मेथड, ensemble के मेथड से मुराद होता है कि जहाँ पे आपके डिसीजन ट्रीज काफ़ी मिल के एक algorithm बनाए, ठीक है। एक डिसीजन ट्री जो होता है वो इत्तेफाक में बरकत वाली स्टोरी की हमने मिसाल देखी थी कि सिंगल बंदा जो होता है वो वीक काम करता है या वीक होता है। अगर आपका ग्रुप ऑफ पीपल हो तो इत्तेफाक हो जाता है, तो उसमें बरकत होती है और people can not actually break you out. तो इसी तरीके से अगर इनके पास देखा जाए तो ensemble के मेथड में जो हमारा पहला मेथड जो मैं आज आपको बताने वाला हूँ विच इज ADAboost, ये boosting की टेक्निक पे काम करता है। और ये boosting algorithm कौन से होते हैं मैंने आपको पहले भी बताया, जिनके अंदर आपकी सीक्वेंशियल लर्निंग होती है, यानी कि एक ट्री यहाँ से बना, ठीक है, इसकी जो भी आउटपुट होगी उसमें जितने भी एरर्स वगैरह होंगी उसकी बेस पे उसको ऑप्टिमाइज करके आपका दूसरा ट्री बनता है, फिर इसी तरीके से वो ग्रो करता रहता है और आपका सीक्वेंशियली आपके ट्रीज बनते रहते हैं, ठीक है। अब ADAboost algorithm सबसे पहले 1996 में आया था, ठीक है। फ्रॉइड एंड शपियर, इन दोनों ने इसको देखा था। अगर आप वो ब्लॉग का लिंक जो मैंने आपको भेजा था, अगर आपको पता है, अगर आपने पढ़ा है तो उसमें ये सारी चीजें लिखी हुई हैं, ठीक है। ये weak learner से सीक्वेंशियली ऊपर को जाता है, ठीक है। अब 1996 में ये आया, लेकिन हम हैं बैठे हुए 2023 के अंदर, तकरीबन ये 27 साल हो गए हैं, अगर ज्यादा नहीं तो कमो बेश सत्ताईस सत्ताईस साल हो गए इस चीज को, 27 साल हो चुके हैं, लेकिन अभी भी ये algorithm काम कर रहा है। मैथमेटिक्स की पावर ये है, क्योंकि जब भी कोई algorithm बनता है उसके पीछे कंप्यूटेशन से पहले मैथमेटिकल इक्वेशंस आती हैं कि इसको कैसे कैलकुलेट करना है। ADAboost का मतलब ये है कि Adaptive Boost, Adaptive Boost ये boosting के टेक्निक पे अमल करता है। जो ये वाला है, अडेप्ट कैसे करता है कि एक ने गलती की, कुछ पैरामीटर्स आते हैं उसकी गलती को सुधारते हैं, फिर जो गलतियां रह जाती हैं उसको अगले अगले स्टेप में सुधारते हैं, फिर इसी तरीके से सो एंड सो फोर्थ। तो ये कंडीशंस को अडेप्ट करता रहता है। आपने देखा होगा अक्सर औकात जब आप किसी क्लास में बैठते हैं, वो नाइन्थ की क्लास है या टेंथ की क्लास है, तो वहां पे स्टार्ट में आपकी फूलिंग भी होती है, या आप किसी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेते हो, रैगिंग जिसे हम बोलते हैं वो भी होती है, फिर आहिस्ता आहिस्ता आप अडेप्ट कर जाते हैं और उन्हीं सीनियर्स के साथ बैठ के आप खाना खा रहे होते हैं। पहले आपको वही वीक बना रहे होते हैं, मतलब आपको लग रहा होता है कि मैं वीक हूँ इनके सामने, सो आहिस्ता आहिस्ता आप अडेप्ट कर जाते हैं। अगर यही एनालॉजी रखी जाए तो आपको पता है कि Adaptive Boosting के अंदर डेटा के साथ और machine learning के algorithm के साथ यही होता है। और इसमें बेसिक algorithm जो बेसिक यूनिट है, बिल्डिंग ब्लॉक है, वो है डिसीजन ट्री। और ensemble का ensemble का मतलब भी यही है कि सारा मिलके आगे बनाता है। अब।
होता ये है कि ये Adaptive Boosting का algorithm अडेप्ट तो करता है और लेकिन इसके अंदर जो मेन चीज जो कैलकुलेट की जाती है which is related to the weight, weight of different features या वेट ऑफ डिफरेंट, अ, जो भी इनपुट डेटा होता है उसकी बेस पे ये आगे आगे चलता रहता है। मैं इसकी मिसाल ऐसे देता हूँ कि आपने पहला डिसीजन ट्री बनाया, weak learner था, उसके बाद आपने देखना है कि कौन से फीचर्स और कौन से डेटा सेट्स की वजह से ये वीक algorithm है और कौन से फीचर्स और कौन से सेट्स इसको स्ट्रांग बना रहे हैं। ठीक है, आपने देख लिया कि जी ये एक्स वन और एक्स टू इसको वीक कर रहे हैं, यानी कि इसकी वजह से इस algorithm के अंदर एरर ज्यादा आ रही है इन दो की वजह से, और ये जो एक्स थ्री है विच इज रियली गुड, इसकी वजह से आपकी एरर कम आ रही है। ठीक है, एरर लेस है, यहाँ पे ज्यादा है। अब होता ये है कि ये अडेप्ट कैसे करेगा, ये वेट असाइन कर देता है नेक्स्ट, नेक्स्ट algorithm में। मतलब पहला एक, एक सीक्वेंस रन हुई, फिर जब दूसरी सीक्वेंस रन होनी है ना, उसके अंदर ये जो एरर वाले हैं ना, इन पे ऊपर ज्यादा तवज्जो दी जाती है, यानी कि इनका वेट ज्यादा रखा जाता है in the data set when you are sequentially improving a data. क्यों? क्योंकि इनकी वजह से लॉस हो रहा है और इनको ही इंप्रूव किया जाता है। वो जैसे होता है ना अक्सर औकात जब पेपर नजदीक आ जाए तो बेचारे जो शुरू से नहीं पढ़ रहे होते तो ज्यादातर टीचर्स उन पे फोकस कर रहे होते हैं कि चलो यार ये पास ही हो जाए, बाकी तो सारे पास ही हैं, ये पास ही हो जाए, बड़ी बात है। So somehow similar to that आप क्या करते हैं, जिनका एरर के ज्यादा चांसेस आ रहे हैं, जो एरर को कॉज कर रहे हैं, आप उनको फर्दर जो है वो इंप्रूव करने की कोशिश में लग जाते हैं, और जो अच्छे हैं उनको वेट थोड़ा कम दे देते हैं। इससे क्या होता है, जब इन पे तवज्जो ज्यादा होती है ना तो इनकी एरर कम होना स्टार्ट हो जाती है। जब एरर कम होना स्टार्ट होती है, इसका मतलब ये है कि ये स्ट्रांग होना स्टार्ट हो जाता है, और यही तो हमारा मेन मकसद है ना एट द एंड, जब हमारे पास डिसीजन ट्री लास्ट वाला है, ये स्ट्रॉन्ग डिसीजन ट्री हो। और यही वजह है कि इसको Adaptive Boost बोला जाता है, कि यानी कि ये एरर से सीखता है और आगे अडेप्ट करता जाता है। ठीक हो गया। अब इसके अंदर आपके पास काफी फैक्टर्स होते हैं, अगर आपकी, आप इसकी इक्वेशंस देखें, लेकिन मैं इक्वेशन को यहाँ पे फिलहाल के लिए स्किप करूंगा। मैं आपको सिर्फ इतना बताऊंगा कि Adaptive Boosting के अंदर ये कंबाइन करता है weak learner को, जैसे सारे दूसरे ensemble के algorithm करते हैं। ये इनकरेक्ट वैल्यूज को ज्यादा वेट देता है, रीजन क्या है मैंने आपको बताया, उनको सुधारने के लिए। और तीसरी चीज यह है कि sequential tree growing consider, considering past mistakes, पिछली गलतियों से सीख के अगला ट्री अच्छा बनता है। यानी कि अगर मैं इस ट्री के अंदर से ये पहले वाले को कहूं कि इसमें जो फॉर एग्जांपल यहाँ पे ये weak learner था तो ये वाला इससे ज्यादा स्ट्रांग होगा, अगर इसको मैं एक पॉइंट दूं इसको दो दे देता हूं, ये वाला चार पॉइंट्स आ गए इसके स्ट्रांगनेस के, ये फाइव। इसका मतलब ये है कि जब गलतियों से सीख के ऊपर जा रहा है तो ये अडेप्ट करके आगे चीजों में, अ, जो है वो अच्छाई लेके आ रहा है, यानी कि स्ट्रांगनेस लेके आ रहा है। इसका बेस-, बेहतरीन कॉन्सेप्ट यही है। तीन पॉइंट्स इसके जो हैं वो आपको मैं लिंक दोबारा सेंड कर देता हूं, अगर उसमें जाके आप चेक करें तो ये तीन पॉइंट्स आपको बड़े काम के साबित होंगे।
और ये लिंक अगर आपने नहीं पढ़ा हुआ पहले तो प्लीज़ आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि इस ब्लॉग को ज़रूर पढ़ें। और इसके साथ एक और ब्लॉग है, ये दोनों मिलते जुलते ब्लॉग हैं, अगर आप इन दोनों को पढ़ लेंगे तो आपके लिए boosting टेक्निक्स और बैगिंग टेक्निक्स को समझना आसान हो जाएगा जो इस वक्त सुपरवाइज लर्निंग में छाई हुई है। ठीक है, मैंने आपको एक बता दिया Adaptive boosting, और Adaptive boosting के ऊपर अडेप्ट, Adaptive boosting या ADAboost, इसके कुछ एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस हैं। ठीक है, ये अच्छा काम करता है जब लेस नॉइजी डेटा हो। मैं यहाँ पे लिखता हूं अच्छा और यहाँ पे लिखता हूं बुरा, समझाने के लिए। अच्छा कब काम करेगा? जब लेस नॉइजी डेटा होगा। इसका मतलब क्या हुआ कि आपके डेटा को अच्छे तरीके से प्री प्रोसेस करना जरूरी है। ठीक है, समझ आ गई? और अगर नॉइजी डेटा है ना, ये काम करेगा लेकिन ये ओवरफिट कर देगा चीजों को। ओवरफिट क्या होता है कि आपका जनरल ट्रेंड नहीं बनता, हर एक लाइन के ऊपर से जो गुजर रहा होता है। इसका मतलब यह है कि इसकी बेस्ट परफॉर्मेंस लेने के लिए अगर हम इसी बात को मद्देनजर रखें कि लेस नॉइजी डेटा इसके लिए रिक्वायर्ड है, सिंपली हम इसको कॉम्प्लिकेट नहीं करते। सही हो गया। और इसमें कुछ पैरामीटर्स ही आप अच्छे तरीके से कर लेना, only few parameters, hyper parameters कुछ ट्यून कर लें तो ये बहुत बेहतर परफॉर्म कर लेता है, सिर्फ कुछ 3 से 4 हाइपर पैरामीटर्स इसके। ठीक है, आप उसको अच्छे तरीके से कर लें, वो इनफ है इस डेटा को अच्छे तरीके से परफॉर्म, अ, इसके algorithm को अच्छे से परफॉर्मेंस करवाने के लिए। ठीक है, फिर अच्छाई इसकी एक और क्या है, इजी टू अंडरस्टैंड है। आपको पता है कि गलतियों को ये ज्यादा फोकस करता है और सीखता जाता है। विजुअलाइज करना भी इसे आसान है। और इसकी और भी बड़ी खसूसियात हैं जिनमें से एक मैंने आपको बता दी स्टार्ट के अंदर कि लेस नॉइज डेटा पे ये अच्छा परफॉर्म कर देता है। अब अगर आपका नॉइजी डेटा है तो कुछ साइंसदान यहाँ पे अपने स्कूल ऑफ थॉट की बेस पे कहते हैं कि नॉइजी डेटा पे भी ये अच्छा काम कर लेता है if you tune it well. कुछ कहते हैं कि नहीं अच्छा काम करता, तो so there is a debate going on. मैं आज आपको एक 1996 का एक पेपर भेजने वाला था जहां से डिसीजन ट्री बेसिकली स्टार्ट हुआ था। उस पेपर की 19,000 समथिंग साइटेशन है सिर्फ, लेकिन, अ, मैंने कहा चलो बाद में भेजूंगा, फिलहाल इसको आज मैं आपको पढ़ा दूं। 19,000 साइटेशन 1996 के पेपर के बाद, यानी कि तरीकाकार यह है कि अगर अल्लाह करे पाकिस्तान में से कोई उठे, कोई नया algorithm जनरेट करे और बताए कि ये एक नया algorithm है और उसका नाम रखे, तो फ्यूचर हमारा भी हमारा साथ दे सकता है। सिंपली हम लोग इन चीज़ों की तरफ नहीं है, हमारे स्टैटिस्टिशियन और मैथमेटिशियंस को इन साइड पे आना चाहिए। तो अगर आप में से कोई स्टैट मैथ का बैकग्राउंड रखता है, please please for God sake develop some algorithms और अपना नाम आगे लेके आए। We need these things. ठीक हो गया। अब अगर इररेलेवेंट फीचर्स आ जाए ना, इररेलेवेंट फीचर्स क्या मतलब, जो आपस में मल्टी कोलिनियरिटी का कॉन्सेप्ट ना रखते हो। मल्टी कोलिनियरिटी का पता है क्या चीज है? यानी कि हर फीचर का आपस में क्या ताल्लुक है, द रिलेशनशिप बिटवीन या अमंग द फीचर्स, ठीक है। इररेलेवेंट फीचर्स आ जाएं तो ये बहुत बुरा परफॉर्म करता है कंपेयर टू रैंडम फॉरेस्ट और XGBoost। उसकी वजह क्या है कि आप एक एरर को, एक एरर को रिजॉल्व करेंगे, दूसरा उठ के आ जाएगा, तीसरा उठ के आ जाएगा, चौथा उठ के आ जाएगा। सो आप यही करते रहेंगे। एट द एंड आप अचीव कुछ कर लेंगे, लेकिन मल्टी कोलिनियरिटी की वजह से इसका जो इररेलेवेंट अगर फीचर्स आ गए आपके पास जिनका कोई रिलेशनशिप ना हुआ, आपस में लिंक ना करते हुए, तो आपका जो machine learning algorithm है वो अच्छा काम नहीं करेगा। इस वजह से जो रोबस्ट मॉडलिंग है उसके अंदर इसको कम यूज किया जाता है, ठीक है, ओके, यानी कि टाइम सीरीज एनालिसिस वगैरह के अंदर ये स्पीड इसकी कम है because this is not optimized for speed. Speed इसकी बहुत कम है as compare to XGBoost, क्योंकि उसका नाम ही एक्सट्रीम ग्रेडियंट boosting है, ठीक है। इसकी स्पीड क्यों कम है? क्योंकि इसने अडेप्ट करना है। अभी गलती सुधारने को एक दिन भी लग सकता है, दो दिन भी इंसान को लग जाते हैं, तीन भी लग जाते हैं। कोई बहुत अच्छे हो तो वो कह देते हैं हाँ जी अब नहीं करता। वो सॉफ्टवेयर अपडेट वाली बात पाकिस्तान में बड़ी चलती है आजकल, तो यहाँ से कह रहे होते हैं आके और वहां पे दूसरी साइड पे जाके वही काम हो रहा होता है। एक टिकटॉकर बड़ा इस बात से मशहूर है, मैं नाम नहीं लूंगा, आपको पता है, वो बाकायदा बड़ी चवलें मार रहा है आजकल, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि अगर आपके पास Adaptive Boosting है, इसके अंदर अगर गलती जल्दी सुधारी जा सकती है तो ये बहुत जल्दी अच्छा काम करेगा, अगर लेट होगी तो लेट हो जाएगा। So it depends on the data set, ठीक है, ठीक है। अब इसमें कौन-कौन से हाइपर पैरामीटर्स हैं उनको देखते हैं। हाइपर पैरामीटर्स जो आप ट्यून कर सकते हैं इसके लिए। Number one is maximum depth of the tree, maximum depth of decision tree, यानी कि कितना डीप उसे लेके जाना है, कितने लीफ नोड बनाने हैं, कहां से कहां तक लेके जाना है उसे, ठीक है। फिर लर्निंग रेट क्या है, कितना लर्निंग रेट है, कितनी स्पीड से आप उसको चला रहे हैं। एंड देन हमारे पास नंबर ऑफ iterations, या इन्हें राउंड्स बोला जाता है। अब इन तीनों चीजों को मैं आपको समझाता हूं। Maximum depth of decision tree, ये तीन हाइपर पैरामीटर आप अच्छे से ट्यून कर लेना, आपका मॉडल जबरदस्त चल सकता है। ठीक है, कैसे करने हैं? मैक्सिमम डेप्थ का मतलब ये है, ये है जी आपका डिसीजन ट्री, ये मैंने यहाँ पे बना दिया, एक ट्री दूसरा सब ट्री, दो हो गए। अब कितने सब ट्री आपने रखने हैं, that is called the depth of decision tree. मतलब इससे आगे मैं चलता जाऊं, कोई रोकने वाला तो नहीं है ना, मुझे और एक्यूरेसी चाहिए, समथिंग लाइक दिस। सो आप डेप्थ अपनी मर्जी से रख सकते हैं। जाहिर बात है अगर आप इसको ट्यून कर लेंगे आपको ऑप्टिमम डेप्थ पता चल जाएगी, तो इसका मतलब क्या हुआ, आप एक ट्यून्ड मॉडल अपने पास ले आते हैं। लर्निंग रेट क्या है कि कितनी स्पीड से ये काम करता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे ये वाली एरर्स आई हैं, कोई पांच एरर्स मैं एम ही लिख देता हूँ, पांच एरर्स आई हैं फॉर एग्जांपल। लर्निंग रेट ये है कि वो उन गलतियों से कितनी जल्दी सीखे, और उसका मैट्रिक क्या होता है, आपकी एक्यूरेसी इंप्रूव करना, या आपका फॉर एग्जांपल परसेंट, इसको बोलते हैं, इसके लिए एक लफ्ज है बाकायदा, लर्निंग रेट को इंप्रूव करने के लिए लॉस नहीं, इटरेशन नहीं, let me think about it, मैं आपको वो बताता हूँ। उसका जो मफहूम है वो ये है कि लर्निंग रेट जब आपके पास ज़्यादा होता है तो आप गलतियों से फौरी फौरी सीख के आगे जाते रहते हैं कि ठीक है जी मैंने सीख लिया, आगे चलो। वो अक्सर औकात होता है ना, हमारे पाकिस्तान के अंदर एक सीन चलता है, मैं एक मिसाल बड़ी है तो दिल हिलाने वाली थोड़ी सी, लेकिन डिपेंड करता है। आपको पता है अगर दर्जी के पास किसी छोटे बच्चे को छोड़ा जाए ना कि आप काम सिखा दो इसे, तो वो एक साल सिर्फ उससे चीज़ें और इधर उधर के काम करवाता है, सिखाता कुछ नहीं है। उनका लर्निंग रेट बहुत कम होता है। ठीक है, इन कंपैरिजन वही काम अगर आप किसी खराद खरादिए के पास किसी को छोड़ दें तो उसका भी यही हाल होता है। उसको साल बाद दो साल बाद जाके बताता है कि हाँ भाई अब तुम खराद पे खड़े हो सकते हो। जानबूझ के हमारे ये ट्रेंड है पाकिस्तान के अंदर, आपको पता है। अगर बेचारा कोई मैकेनिक बन रहा है, आठ साल लगा के उसे फिर समझ आती है कि मैकेनिकी कैसे करनी है। आ जाओ यूनिवर्सिटी की तरफ, अब वही हाल यूनिवर्सिटीज के अंदर है, वो जरा थोड़ा सा एडवांस लेवल पे है। चार साल बैचलर करवाया, जॉब है नहीं, मास्टर्स कर लो, मास्टर्स नहीं है पीएचडी कर लो, जैसे मैंने की है, तो पीएचडी नहीं है तो पोस्ट डॉक कर लो, पोस्ट डॉक नहीं है तो भाई आगे जॉब नहीं है तो फिर करते जाओ कुछ ना कुछ। तो ये सीन चलता है, हमारा लर्निंग रेट बहुत कम है। अब दूसरी तरफ चलते हैं, जैसे ही आपके पास एक ट्रेनिंग कोर्स आता है, कोई भी ट्रेनिंग कोर्स फॉर एग्जांपल जैसे पाइथन का चिल्ला हमने करवाया पीकेसी 2023 का अगर देखा जाए तो 40 दिन के अंदर हमने मास्टर्स डिग्री का कंटेंट तकरीबन समेटा है उसके अंदर, ठीक है। और इसी तरीके से वो वो कोर्स जो पेस अप करवा के हम करवा रहे हैं, सो यहाँ पे लर्निंग रेट तेज है, यहाँ पे कम है, ठीक है। अब अक्सर औकात जब आपका लर्निंग रेट तेज होता है, इसका मतलब ये है कि आपके प्रोसेसर पावर जो है वो भी ज्यादा लगनी है, आपके कोर्स भी ज्यादा यूज होने हैं। अगर आप हर एक को नंबर ऑफ कोर्स सेपरेट देते रहें तो वो लर्निंग रेट उसका वो भी इंक्रीज कर जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से काम चलता है। इसकी मिसाल मैं और दे देता हूँ, जिनने स्टूडेंट अगर उन्हें टीचर ला दिया तो लर्निंग रेट बढ़ जाएगा, सही है। So if you have a powerful PC you can increase the learning rate. इसको ट्यून भी करके हम देखेंगे। प्रिसीजन कहते हैं उसको, एक्यूरेसी और प्रिसीजन ये, और, और एट द एंड अगर आप इसको न्यूरल नेटवर्क में लेके जाएंगे ना, तो एक चीज जब एरर आती है उसकी ऑप्टिमाइजेशन होती है, optimization, now the word is optimized, ठीक है। प्रिसाइजली ऑप्टिमाइज्ड algorithm जो है हम यहाँ पे यूज करते हैं जब हमारा लर्निंग रेट इंक्रीज करते हैं। The third one is number of iteration. Number of iteration क्या है? यहाँ पे मैंने आपको मिसाल दी कि यहां से यहां तक जाते जाते आपका मॉडल स्ट्रांग हो गया, सही है। अब अगर मैं इस जगह से इस जगह पे जाता हूं, फिर यहां से यहां पे जाता हूं, फिर यहां से यहां पे जाता हूं, ये मॉडल स्ट्रांग हो गया। This is called one iteration. Iteration होती है एक तय, फिर दूसरी इटरेशन, फिर तीसरी इटरेशन, फिर चौथी इटरेशन। अब अगर आपका मॉडल जितनी इटरेशन के बाद स्ट्रांग हो रहा है, अब वो नंबर ऑफ इटरेशंस भी वहां पे दे सकते हैं। और अक्सर औकात क्रॉस वैलिडेशन के थ्रू भी आप चेक कर सकते हैं कि आपने कितनी दफा उसको इटरेट करना है उस मॉडल को, और अगर पहले की इटरेशन सही आई है तो दूसरे की क्यों गलत आई है। So you can see all these things there. Then जी हमारे पास अब यहाँ पे अजम्पशन लिख देता हूँ कि कब यूज करना है, ये याद रख लें कि Adaptive Boosting कब यूज करना है। पहला, जब आपके पास लो नॉइज डेटा हो। नंबर दो, नंबर दो हमारे पास ये है कि जब आपको जल्दी जल्दी काम नहीं चाहिए, time is not your concern. कभी कभी होता है ना ऐसे कि आप कहते हैं टाइम बहुत है मेरे पास, तो तब ये वाला मॉडल यूज किया जा सकता है। रीजन क्या है, it, it can take more time to perform similar to the other models, ठीक है। अगर आपके पास रिसोर्सेज ज्यादा है ना, यानी कि आपके पास अमीरी है रिसोर्सेज की, so you can utilize this thing. Resources मतलब कंप्यूटेशन पावर। क्यों? आप हाइपर पैरामीटर ट्यून करके अच्छे से काम कर सकते हैं, जैसे कि मैक्सिमम डेप्थ, आप इसका नंबर इंक्रीज कर दें, ठीक है। तो इस तरीके से ये आपके पास रिसोर्सेज ज्यादा हैं तो ये बहुत अच्छा तरह तरीके से काम कर सकता है।
चौथा, आपकी कम इल्मी पे भी अच्छा काम कर जाएगा। If you don't know much about ensemble method और आपको नहीं पता कि machine learning कैसे काम कर रही है, किस तरीके से कर रही है और कम नॉलेज है आपके पास, still it can work. So low knowledge of the user needed, मतलब कम भी अगर आपके पास नॉलेज है ना तो देन स्टिल इट्स फाइन। तो ये चार पॉइंट ऐसे हैं जो जाहिर बात है अगर आप machine learning इंजीनियर हैं या बनने जा रहे हैं तो आप तो कभी नहीं Adaptive Boosting को यूज करेंगे, ऐसे ही है। लेकिन दिस algorithm इज देयर अगर आपके पास ये चार खसूसियात हैं और आप इसको यूज करना चाहते हैं, ठीक है। और ये boosting की एग्जाम्पल थी ऊपर से नीचे की तरफ आने की। अब बैगिंग की एग्जाम्पल की तरफ चलने लगे और उसमें हम देखने वाले हैं कि रैंडम फॉरेस्ट क्या होता है, ठीक है। फिर इनको हम कोडिंग के थ्रू भी देखेंगे। ओके हो गया जी। मैं यहाँ पे अपनी रिकॉर्डिंग स्टॉप करता हूँ और नेक्स्ट लेक्चर में हम देखते हैं बैगिंग का कॉन्सेप्ट।